हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका इस नए वीडियो में। इस वीडियो में हम जानेंगे दूरी तथा विस्थापन की परिभाषा एवं उनमें अंतर क्या है और उनके हम मात्रक को जानेंगे। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे दूरी की। दूरी की परिभाषा क्या है? किसी वस्तु या व्यक्ति द्वारा तय की गई या चली गई कुल जो पथ की लंबाई है उसे हम कहेंगे दूरी। दूरी का मान जो होता है अंतिम एक प्रारंभिक स्थिति के अलावा जो पथ होता है उस पर भी डिपेंड करता है, यानी निर्भर करता है। हम आगे बात करते हैं, जैसे मैं आपको समझाऊंगा एग्जाम्पल के तौर पे। जैसे मैं यहाँ पे डायरेक्शन बना रहा हूँ, ये नॉर्थ हो गया, ये साउथ, ये ईस्ट, ये वेस्ट। अब मान लीजिए कोई व्यक्ति है जो छः किलोमीटर चलता है उत्तर की तरफ, यानी नॉर्थ की तरफ, फिर वो पश्चिम की तरफ घूम जाता है और वो चार किलोमीटर चलता है। सबसे पहले छः किलोमीटर उत्तर की तरफ गया, उसके बाद वो घूमकर चार किलोमीटर पश्चिम की तरफ घूम गया। अब अगर आपसे कहा जाए कि व्यक्ति द्वारा चली गई कुल दूरी कितनी है, तो यानी छः किलोमीटर वो उत्तर की तरफ गया और चार किलोमीटर पश्चिम की, यानी छः में चार ऐड कर देंगे तो दस, टोटल दस किलोमीटर यही जो हुआ यही कहलाएगी दूरी। तो हम चलिए फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं। दूरी का जो एम के एस पद्धति में मात्रक होता है वो मीटर होता है। इसके अलावा दूरी को हम किलोमीटर में भी मापे मापते हैं। दूरी जो होती है, अब समझते हैं, वस्तु द्वारा किसी समय अंतराल में तय किए गए मार्ग की संपूर्ण लंबाई को दूरी कहते हैं। यह एक अदिश राशि है, यह सदैव धनात्मक होती है। अब हम विस्थापन के बारे में समझेंगे कि विस्थापन क्या होता है। किसी वस्तु द्वारा अपनी प्रारंभिक स्थिति व अंतिम स्थिति के मध्य की सबसे कम दूरी वाले पथ की लंबाई को विस्थापन हम कहते हैं। हम आगे बात करेंगे ऐसे एग्जाम्पल। अब मान लीजिए कोई व्यक्ति है जो तीन किलोमीटर पूरब में चलता है और घूमकर चार मीटर उत्तर में चलकर अपने घर पहुंच जाता है। अगर हम तीन मीटर और चार मीटर को ऐड कर देंगे तो चार तीन सात हो जाएगा, ये टोटल हो जाएगी हमारी डिस्टेंस। लेकिन यहाँ पे हमको बात करनी, हम बात कर रहे हैं विस्थापन की। तो अगर हम यहाँ पे विस्थापन निकालेंगे तो फोर का स्क्वायर प्लस थ्री का स्क्वायर, तो फोर का जो स्क्वायर होता है वो सिक्सटीन और थ्री का स्क्वायर नाइन, यानी ये आएगा ट्वेंटी फाइव, और ट्वेंटी फाइव का अगर हम स्क्वायर करेंगे तो आएगा फाइव मीटर। तो जैसा यहाँ पे चित्र फिगर में दिख रहा है साफ साफ आपको, पाँच मीटर जो आएगा वो उसका आएगा displacement यानी विस्थापन। और विस्थापन का जो एम के एस पद्धति में मात्रक होता है वो मीटर होता है। यह एक प्रकार की सदिश राशि है, अर्थात विस्थापन में परिमाण के साथ दिशा का भी वर्णन करना आवश्यक है।
चलिए हम दूरी और विस्थापन में अंतर समझते हैं। दूरी आप जानते हैं कि एक अदिश राशि है, जबकि विस्थापन एक सदिश राशि है। दूरी का मान ऋणात्मक नहीं हो सकता, जबकि विस्थापन का मान ऋणात्मक या शून्य भी हो सकता है। हम आगे बात करेंगे। दूरी का मान समय के साथ, जैसे समय के टाइम के साथ स्थिर रह सकता है या बढ़ सकता है, लेकिन कम कभी नहीं होता। लेकिन विस्थापन का मान समय के साथ कब भी हो सकता है। और सीधी रेखा में अगर कोई गतिशील कण के लिए दूरी व विस्थापन बराबर होते हैं, दूरी और विस्थापन दोनों का एमकेएस पद्धति में मात्रक मीटर होता है। तो दोस्तों, आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए।